हिंदुस्तानी संगीत से जुड़ी, हार चानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल संगीत शिक्षा in Hindi बेल आइकन को जरूर दमाएं हमारा हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों स्वागत है आपका संगी सिक्षान हिंदी में मैं शिवम कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आज आपने नए टुटोरियल में नए वीडियो में राख तोड़ी पार्ट वन राख तोड़ी का भागा द्याय एक पहला और जैसे कि मैंने बता था यह तोड से राख है जो अपने थार से बनी राख दस हैं पहले में वह बताऊंगा तो आज तोड़ी का मैं बताने जा रहा हूं राख तोड़ी और इसमें पहले बतातों कि रेगा धा सवर्विक्रत है कोमल लगते और मां तीव्र है नीशुद्ध है और बाकि सारे शेष्वर वादी सुर्ष का कोमल धा और समवादी कोमल गाह है जाती इसकी संपूर संपूर है नियास के सुर्ष के कोमल गाह और धा है ओल्ली आरो सा रे गा मातीव्र है पा धा कोमल नीशुद्ध और सा अगरो सा नीशुद्ध है तौड़ी पहले रैंट अमेस कर तोड़ी अंग है दुस्का अंग है वह है रे गारेशा यूं वा मैं आपको गाह के बता हुगा कैसे यह कंगर यह इसका यह है तोड़ी एंग जीसे बोलते हैं और इसकी पकड़ है धा कॉमल नीचे का मंदर का है नी सारे गा मा गा फिर है मा धा पा मा गा रे गा रे सा मा धा पा मा गा रे गा रे सा तो ये दो पार्ट में इसका पकड़ है अब इसके बारे में आपको बता दूँ कि इसकी थार जो है तोड़ी है गायन समय दिन का दूसरा पहर है वादी स्वरस का दा है और समवादी गा है जाती इसकी संपूर संपूर है पर कभी-कभी आरो में इसको पाव वर्जित कर दिया जाता है सारे गा माधा नीशा कभी कभी पाव रजित कर देते हैं कभी कभी कहीं कहीं और अवरो में पागा अल्प प्रयोग है नियास के सुर गाधा है और यह गंभीर प्रिक्ति का राग है और इसमें चोड़ा खयाल दुरुत खयाल और ज्यादा क्लियर है तो यह इसका पूर्ण परिचे हुआ थाठ तोड़ी है गाइन समय दिन का दूसरा पहर है और इसकी संप्रकति राग मैं आप उता ना भूल के स्वरी संप्रकति रूम्बलतानी है और गुरुजरी तोड़ी है और इसके जरम के बारे में कहा जाता है कि मिया तांसिन इसके जनम दाता है इस राग के चेता है निर्माता है और कभी-कभी से मिया की तोड़ी भी कहते हैं पर वह एक अलग चीज है वह मैं आपको आगे बताऊँगा रेगा रेशा इसका तोड़ी अंग है यह तोड़ी अंग है यह विश्श का अंग तीस प्रकार अरु सारे गामा पाध्दानी श्चा अव्रो सानी धाप अगारे श्चा चाब्यां के अनुसार इस चलान रसका बाकी फकर में कभी-क रोण भी कंफ्यूज कुछ-कुछ अलग और कॉमन होता है हरचीज कॉमन होती वह समझने वाली बात है तो यह पकड़ी आरो और जाती तो अगले वीडियो यह पार्ट वन था अगले वीडियो में इसकी स्वर्लिपी दूँगा मैं बंदिश की और उसके वाद बंदेश का गायन so keep watching thank you, happy learning, love you so please watch this video and don't forget to subscribe it, like it and share it and if there is a comment, so please comment on my comment box and i hope you will like it thank you very much